हेलो फैंड्स गेट ग्लास में एक बार फिट से आपको सवागत है आज किस वीडियो हम डिस्क्रस करेंगे डेंपिंग फेक्टर यह भाइब्रेशन का एक टॉपिक है बहुत इंपॉर्टन टॉपिक है इससे क्या को भी एक कमपेटिटिव एक्जाम हो या युनिवर्सिटी एक्जाम हो इससे अक्सार आपको प्रोब्लम और सिंपल डिफाइन के लिए करने के लिए आई जाता है तो चलिए फ्रेंड्स इसको इजली वेसे कैसे समझते हैं और आज के बाद इसको कभी नहीं भूलेंग इसको अच्छे तरह समझना है तो यह वीडियो कम्प्लीट तरह देखें और तो चलिए स्टार्ट करते हैं डेम्पिंग फेक्टर को डेम्पिंग रेशियो भी बोलते हैं इसको डेम्पिंग रेशियो करने हैं तो यह क्यों कि बीट्रेशिस को अब गीनोड कर सकते हैं इसको işte जगा अलग अलग बोक में इसका डीटा dagger हैai ओंड़ कर लेत it's called simple definition and damping factor equal to damping copies it is defined as the ratio of damping coefficient upon critical damping coefficient critical Damping coefficient to gta equal to you have a Damping coefficient was he said not करेंगे अपर इसकाल दंपिंग को बशेंट को सी सी से तो यह यह होगा पार्मॉला इसमें क्या देंप दो इसमें क्या थैंपिंग और देंपिंग को पिसेंट में इसी C क फ एक उर आफि पान एक सकाव पान डान ड्योंवाज ट्यों आफ तो यह कि और अपिक प्रॉपना ने व्रिवल आपीज में ट्यों वित वीकल ग्रिकल दंप टिंप प्वेशन ची swirl to root under 2 into root under के है यह यह अपका कर्सक्राइब है नहीं को परीछ इस को सकते इंपिंग को तो count ये स्क्राइब ये ने पिंद रेश्यों तो इस पर यूज टाया वट इटS इंद इसका मतलब इससे यह पता कर सकते हैं जैसे कभी क्या अगर डेम्पिंग फेक्टर अगर ग्रेटर देन वान होगा तो इसको आपन क्या बोलेंगे ओभार डेम्पिंग अगर देंपिंपिंटरों डिस देंपिंग रिश्यक्वल टो क्या हो जागा वांत इसको बोलेंगे क्रिटिकल देंपिंग अगर के लेज देन वान हो जाए तो इसको बोलेंगे अउन्डर डेंपिंग कंडिशन के अगर्ण देंपिंग तो मतलब इसका यूज यह कि यह इसे ब क्या कि डंपिंप्र राइश इसे फाइं कर लेतेवा देखते हैं किस बढ़ता थे लिए अगर वो बेल्यू वाल शेया तो अबर देंपिंग रिक वाल गृत रिक्त क्यों देंपिंग बेल और लेस्ट देन वागन वान वान वाट तो अंडर डेंपिन अगा तो फिरेंश इविडिवर पो पॉर शाल अप्ली लाइक और कमेंट करके हमें पता है thank you friends watching for this video